दोस्ती रूमें उत्रा हुआ रिस्ता है शाभ मुलाकात कम होने से दोस्ती कम नहीं होती और याद रखेगा मेरी एक बात अगर मम्मी पापा के बाद अगर कोई अनमोल रिस्ता इस दुनिया में है ना तो वह दोस्ती है जो दोस्त आप सभी के लिए कर सकते हैं वो जिन्दगी में और कोई नहीं कर सकता सिवाए माबापके तो माबापके बाद अगर कोई चीज अनमोल है ना तो वो दोस्ती है लेकिन हाँ आपको दोस्त भी पहचान में आना चाहिए वरना बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो दोस्त बन करी न आपको धोका देंगे और ऐसा नहीं है अटेच्मेंट आपको लाइट में किसी के साथ भी हो सकता है इसका मतलब यही नहीं कि वही आपका अपना है तो अटेच्मेंट का मतलब आप मतलब क्या होता है अलग और अटेच्मेंट का मतलब अलग यह नहीं कि आपको किसी से प्यार हो गया तो वही आपके लिए सब कुछ है ऐसा नहीं वो कुछ दिन के लिए अनमोल है अब अगर आप उसके बिना मालो अगर आप उसके दो मैना दूर रहते हैं तो वो कहीं न कहीं, इसका साधी हो जाएगा, कहीं हो जाएगा, फिर वो आपको भूल जाएगा, लेकिन दोस्ती नहीं, तो दोस्ती को आप compare नहीं कर सकते, attachment के साथ, तो माब आपके बाद, दोस्ती सबसे अनमोल होता है, तो ये बात आप याद रखेगा, क्लास को अप्लोड किया है, कि आप 299 में अभी जो है, प्राइस कम कर दिया गया है, यानि आप application, सकसेस की 98 डाउनलोड करने के बाद, आप वहाँ पर जितने भी मोग टेस्ट है न, रेलवे के, SEC के या फिर बैंक के, हर एक एक्जाम का मोग टेस्ट जो है, आप 299 रुपए में दे सकते हैं, पूरे साल बर के लिए, यानि साल बर आपको और किसी एक्जाम का मोग टेस्ट आपको खरीदने की जरुवत नहीं है, हिंदी और इंगलिस दोनों में आप एक्जाम दे सकते हैं, हर एक एक्जाम का, या SEC का हो, railway का हो, या फिर बैंक का हो, उस application के उपर ही जो दिन बीजी था, नौ बजे मैं घर आया, अपने दिदी के घर से, फिर सोचा कि सो जाते हैं, फिर सोचे ने क्लास करवा देते हैं, कम से कम वहना दो दिन छुड़ चुड़ चुका है, तो अभी मैं आपको आठ और नौ मार्च का current affair करवा दे रहा हूं, और कोसिस करूँग तो देखते हैं, कल मम्मी पापा से आपको जरूर मिलाओंगा, और आज कवर करते हैं, आठ और नौ मार्च के important current affair कुछ important points से, और एक बात, देशी यात्रा वाले जो चैनल है न, उस पर मैं live आओंगा, ठीक है, तो देखते हैं, आज का पहला question हमारे सामने क्या निकल कर और उनका नाम क्या है, बीमल जुलका, option number आपका B, ठीक है, अगला question हमारे सामने है, नए बित्य सचीव के रूप में किसे निक्त किया गया है, ये आपको बताना है, who has been appointed as a new finance secretary, और उनका नाम क्या है, उनका नाम है आपका अजय भुसन, पांडे option number आपका A, ठीक है, ये सब question बहुत important है, और जो भी question मैं आपको current affair में कराता हूँ, सारे question important है, अगला प्रस्त हमारे सामने हैं, आप सभी को पता है, जितने भी इंडिया में लोग हैं, इसका answer तो बच्चे बच्चे ने रेंगे, RBI ने किस बैंक के खाता धारकों के लिए 50,000 रुपए की निकासी सीमा जारी की है, आप सभी को पता है, जो yes bank है, उन्होंने बोल दिया है कि bank जो है, वो NPA की कागार पर है, यानि non performing asset के कागार पर है, और इसलिए आपने देखा होगा बहुत सारा wallet जो है, वो एक से दो दिन तक बन था, market में पूरा हड़कम मच गया था, yes bank के NPA होने के बाद, ठीक है, तो answer क्या होगा NPA, ये सब चीज होने के बाद, Reserve Bank of India ने बोला, कि वा उस bank में जितने भी customer है, वो 50,000 रुपए तक निकाल सकते हैं, एक महेने में, ठीक है और, yes bank का tagline किया है, experience our expertise, वहां के CEO कौन है, रवनित गिल, नाम याद रखना अच्छे से, आप सभी exam में question बनेगा, founder कौन है, राना कपूर, नाम सुना सुना लग रहा होगा, भाया वही राना कपूर ना, जो नोट बंदी के वक्त बोले थे, कि मोदी जी ने बहुत master stroke चल है, बिलकुल वही राना कपूर है, और, yes bank का headquarter कहां पर है, तो वो है, आपका मुंबई में, अगला प्रस हमारे सामने है, केंद्र सरकार ने, किस तारिक तक, सभी प्रात्मिक school को बंद करने का आदेश दिया है, तो आप सभी को पता है, हमारे भारत में भी, क्रोना भायरस बहुत तेजी से फैल रहा है, इसलिए, एक से पास क्लास तक, primary classes, यानि पाँच क्लास तक जो है, वो जितने भी स्कूल है, जो वो 31 मार्स तक जो है, वो बंद रहेंगे, ठीक है, अगला क्वस्शन हमारे सामने, इंद्रा गांदी ने, किस अंतरास्ट्य पत्रिका को, 100 women of the year सुची में सामिल किया गया, इंद्रा गांदी नी, इंद्रा गांदी को, 100, लास्ट, पीछले 100 बर्स में सबसे, powerful women's के, सुची में जो list जारी किया गया है, उसमें इंद्रा गांदी का भी नाम है, और ये पत्रिका किस के द्वारा जारी किया गया है, तो time's magazine के द्वारा option नमबर आपका B, ठीक है अगला प्रस्वारे सामने मंगल मिसन 2020 के लिए नासा के रोवर का नाम बताना है बहुत important question है ये वाला मार्स मिसन 2020 के लिए नासा का रोवर का नाम क्या है ये आपको इस question में बताना है तो नाम याद रखिएगा उसका नाम दिया गया है आपका perseverance option number आपका D, ठीक है और एक बात, आप सभी को बता दूँ नासा के प्रसासक कौन है परभंदक बोलते हैं, एड्मिस्ट्रेटर बोलते हैं, तो उनका नाम है आपका Jim Brandstein, ये इनका भी नाम आप सभी याद रखिएगा अगला प्रस हमारे सामने है अंतरास्टिय महिला दिवस्त कम बनाया जाता है और ये मनाते हैं, सभी को पता है, आठ मार्च को जो है, International Omen's Day मनाते हैं कब 8 मार्च और साथ साथ ये पको ये भी याद रखना है, International Omen's Day का बिसए यानि थीम क्या था आपको थीम भी याद रखना है और वो थीम क्या है I am Generation Equality Realizing Omen's Right ये इस्तवार का जो है वो थीम है, ये आपको याद रखना है, आपको बस डेट याद नहीं रखना है, कि डेट याद कर लिए काम चल गया, आपको बिसए भी याद रखना है International Omen's Day का ठीक है, अगला प्रस्त हमारे सामने है किस देश ने भरस्टाचार के आरोप में निलंबन के तहत सरकारी कर्मचारियों को पास्पोर्ट परदान करने से इंकार कर दिया है, यानि कहने का मतलब है, मालनो बहुत सारे गोवर्मेंट इपलोई है बहुत सारे सरकारी कर्मचारी है जिनके उपर भरस्टाचार, करप्सन के आरोप है और उनको सस्पेंड किया गया है निलंबन किया गया है तो उनके नाम से पास्पोर्ट जारी नहीं होगा, यह पूरा strict order आया है भारत सरकार के तरब से यानि option number आपका D, India is the right answer ठीक है एक है question cut to cut आप सभी को clear होना चाहिए अगला question हमारे सामने है चलसनी वेंक्टर नागेशुर को किस अगर्णी बैंक के डिप्टी MD और CFO के अत्रिक्ट परभार जो है वो दे दिया गया है नाम क्या है, तो नाम है आपका भाईया चलसनी वेंक्टर नागेशुर और इनको बनाया गया है SBI का option number B और SBI के chairperson कौन है रजनीज कुमार SBI का मुख्याले मुंबई SBI का tagline क्या है न ये आप सभी को comment करकर बताना है, ये आपको आज का पहला परस्त है अगला परस्त हमारे सामने है चंद्रियान 3 के प्रक्षिपन की कब उमीद की गई है, expected date कब रखा गया है चंद्रियान 3 का और ये आपको इस question में बताना है, और ये रखा गया चमा ही 2021 में, यानि हाफ, first half of 2021, अच्छे से देख ले न, सारे option आपको मिले जूले नजर आ रहे हैं लेकिन answer क्या होगा, first half of 2021 राइट, अगला परस्त हमारे सामने है केंद्रियान सरकार ने महिलाओ को अजवी का कमान के लिए समर्थन देने के लिए 2022 तक कितने स्वे सहायता समूब बनाने का परस्ताव जो है, वो पारित किया है तो 75 लाख option number आपका C अगला परस्त हमारे सामने करमचारी भविश्र नीदी संगठन ने जमा पर ब्यासदर को चालू वित्त वर्स 19-20 के लिए कितना कम कर दिया है हाला कि जब-जब मैं ये ख़बर देखता हूँ तो मुझे प्रस्तनली बहुत खराब लगता है क्योंकि मेरा प्रस्तनली मानना है कि पी-अफ जितने भी पी-फ account होते है उन पे कम से कम किसी भी सरकार को हाथ नहीं मारना चाहिए किसी भी सरकार को कोई भी सरकार हो पी-फ के पैसे को लेकर छेड़ खानी करनी ही नहीं चाहिए पहले 5% पैसा जो है वो private share में लगाया गया उपर से अभी ब्याजदर भी कम किया गया बतानी क्यों किया जा रहा है और मैं बता दूँ पहले 8.65 परतिसत था यानि 8.65 परसेंटेज उसको घटा कर कर दिया गया है 8.5 परतिसत ठीक है अगला प्रस्वारे सामने है पोर्षन अभ्यान के स्मग्र कारियनिवन के लिए किस राज को देश में पहला इस्थान मिला है य विच स्टेट रैंक्ट फर्स्ट इन दा कंट्री फोर ओवर्राल इंप्लीमेंशन ओफ पोर्षन अभ्यान और वो है आपका आंध्र परदेश ऑप्शन नंबर आपका ए और आंध्र परदेश की सियम कौन है जगन मोहन ब्रेडडी राज्युपाल विश्व भुसन हरिश् विच स्टेट रैंक्ट फर्स्ट इन दा कंट्री फोर ओवर्राल इंप्लीमेंटेशन ओफ पोर्षन अभ्यान याद रखिएगा आंध्र परदेश अगला परदेश हमारे सामने है किस देश ने चीन के बाद दुनिया में दुसरा सबसे बड़ा कोविद उनिस यानि क्रोन वाइरस की बात कर रहा है मृत्व दर्ज की यह तो सबी को पता है भृया चाइना के बाद इटली में सबसे ज़्यादा केसिस पाएगा है और वहां सबसे ज़्यादा मृत्व हुई है और आज का आपका दुसरा प्रस नहीं ये भी निकल कर आ रहा है एक तो पहला प्रस नहीं किया था कि State Bank of India की Tag Line का नाम बताना है और दुसरा आपको ये बताना है इटली का राजधानी आप सभी को पता है रोम होता है ठीक है ना? और आपको बताना है इटली का मुद्रा और इटली के राष्ट पती का नाम क्या है ये दो चीज आपको इटली के बारे में कॉमेंट करना है ये आपका आज का दुसरा प्रस नहीं अगला प्रस नहीं सामने नहीं ये हमारा last question था तो ये थे आपके important current of fair 8-9 March का जो आपके exam के लिए काफी important है और इसका पूरा PDF आपको इस वीडियो के description box में मिल जाएगा और हाँ कल 200 question का जो PDF था आपका SACCGL का आया हुआ वो question भी PDF पर upload कर दिया गया है या फिर कल के वीडियो के description box में चारी कर दिया गया है सो मेरे जितने भी भाई बेहन देखने सभी को good night अपना ख्याल लखना और कल होली अपने मम्मी पापा के साथ अच्छे से मनाईएगा ठीक है है आपस सेव होली